नमस्कार मित्रों, Success Warrior चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हां, आज से शुरू होगा समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी महाअभियान। जी हां, यदि आप चैनल पर नए हो तो आपसे करबद्ध प्रार्थना है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जी आज हम चर्चा करने वाले हैं समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी 2021 अभियान नहीं, यह महाअभियान है। मिशन 160 प्रश्न, 160 प्रश्न आपको हल करने हैं। आपका टारगेट होगा 160 प्रश्न आपको हल करने हैं। अगर 160 प्रश्न को हल करने की के बारे में हम सोचें तो हमारे पास यहाँ दो टॉपिक मिलती है, एक सामान्य अध्ययन, एक हिंदी। परंतु समस्या क्या है तो याद रखिए, 160 प्रश्न हल करने के लिए आपको मेंटल रूप से स्वस्थ रहना है और फिजिक रूप से भी स्वस्थ रहना है। अगर आप फिजिकली रूप से कमजोर हैं तो आप मेंटल रूप से कभी स्वस्थ नहीं हो सकते हैं। जी हाँ, और ये अब महाअभियान क्यों कह रहा हूं, क्योंकि यहां आपको सिर्फ ट्रिक मारना है। अगर एक बार आपने अच्छे से gs पढ़ लिया, जी हाँ, 160 का टारगेट बना दिया, तो फिर ना तो आपका पीसीएस रुकेगा, ना तो कोई एग्जाम, कोई भी एग्जाम नहीं रुकेगा। और जब जून में परीक्षा हो जाए, जुल, जुल, अगस्त में जब परीक्षा हो जाएगी तो आपके पास सिर्फ हिंदी को रिवाइज करने की जरूरत रहेगी और सारा फोकस आप जो है अदर्स पे दे सकते हैं। जी हाँ, तो पहले आपको क्या करना है मैंने बताया आपको। इसके लिए आपको फिजिकली और मेंटली दो रूप से अपने आप को तैयार करना है। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अगर आप लगातार फेल हो रहे हैं तो आपके अंदर एक डिप्रेशन होगा, एक डर होगा एग्जाम को, उसको बाहर निकालना है। और उसको बाहर कब निकालेंगे? जब आप मेंटल और फिजिकल स्वस्थ होंगे। तो सबसे पहले मैं कहूंगा कि आपको फिजिकली और मेंटली कैसे स्वस्थ रहना है, तो आप के जीवन में एक चीज अपने जीवन में उतार लीजिए, अनुशासन, अनुशासनिक रूप, अनुशासनात्मक ढंग से। नंबर वन कि आपको योग करना है पर डे आधी घंटा। जी हां, आपको जॉगिंग करनी है, आपको मेडिटेशन करना है। इससे क्या होगा, और आपको हेल्दी डाइट लेना है। अब हेल्दी डाइट मतलब वो साधारण गाजर भी हो सकती है, यानी कि एक फ्रूट्स आपको खाना ही खाना है। क्योंकि कहा गया है कि अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। तो हेल्दी डाइट का मतलब इतना चावल, इतना दाल, इतना रोटी नहीं, सामान्य प्रकृति का भोजन जो भी आप करते हैं, अंडा खाते हैं, मछली खाते हैं, पनीर खाते हैं, पूड़ी खाते हैं, जो भी खाते हैं करिए आप, लेकिन एक सामान्य प्रकृति का डाइट हो। हाँ, योग बहुत जरूरी है। वह योग आपके अंदर के सॉफ्टवेयर को स्ट्रांग करेगा।
जिससे आपका ये स्ट्रांग हो जाएगा। यो और फिर देखिए आपको करना क्या है, मैं आज तीन अंकों की चर्चा करूंगा आपसे, तीन अंक का। वह तीन अंक है ग्यारह दिन, इक्कीस दिन, एक सौ आठ दिन। कहा जाता एक साइंटिफिक, एक साइंटिफिकली ये प्रूफ है, अगर आप कोई कार्य ग्यारह दिन, इक्कीस दिन, एक सौ आठ दिन तक लगातार करते हैं, खासकर इक्कीस दिन तक में कोई ब्रेक आप में नहीं होता है, तो माइंड उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और आपके रूटीन में आ जाता है। यानी कि अगर आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, इसे किताब खोलते ही चक्कर आने लग रहा है, डर जा रहे हैं, कांप जा रहे हैं, दिमाग फट जा रहा है, नसें फट जाएंगी किताब देखकर, आधी घंटा बैठे हैं, तो इसका मतलब है कि आपको धीमे धीमे इस इक्कीस दिन के अनुशासनात्मक जीवन को फॉलो करना होगा। अगर आप इक्कीस दिन तक कोई चीज दो ही घंटे फॉलो कर ले गए, याद रखिएगा ये मेरा गारंटी है, यह साइंस वैज्ञानिक रूप से प्रूफ है, तो आप रूटीन में आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको रूटीन में क्या आना होगा कि अपने को डिसिप्लिन लाइफ में इक्कीस दिन तक आ जाइए, बस केवल इक्कीस दिन तक बिना ब्रेक का। आप अगर दो घंटे सुबह सात बजे पढ़ रहे हैं, इक्कीस दिन तक कंटिन्यू कर दीजिए, आप टोटल रूटीन में आ जाएंगे। यह हमने कहा कि यह साइंटिफिकली प्रूफ्ड है। तो अब प्रश्न उठता है कि एक हमने योग भी कर लिया, हमने मेडिटेशन भी कर, हाँ, जो लड़कियां या ऐसी महिलाएं हैं जो बाहर नहीं जा सकती हैं, मतलब कि दौड़ने के लिए, वो गृहिणी हैं या गृहिणी नहीं कुंवारी ही हैं, लेकिन वो बाहर उनके फैमिली अलाउ नहीं कर सकता है, लेकिन आपको रस्सी कूदने से भी कोई नहीं रोक सकता है। आप अपने घर में रस्सी कूदिए, आप अपने घर में योग करिए, अंदर के सॉफ्टवेयर को मेंटेन करिए। अंदर का हमने, ये हमारी बॉडी क्या है, ये हार्डवेयर है, और अंदर क्या है, सॉफ्टवेयर है। और सबसे आप मोबाइल भी यूज करते हैं तो उसमें देखते हैं कि सॉफ्टवेयर हमेशा अपडेट मांगता है, तो योग से सॉफ्टवेयर अपडेट होगा, इससे निराशाजनक शक्तियां आपकी कम होंगी। अब चर्चा करते हैं कि इस एक सौ साठ के लकीर को आप कैसे पकड़ेंगे। जी हां, एक सौ साठ के लकीर जो है आपके एक सौ साठ प्रश्न का, हमें टोटल, हमें अपने अगर हम सौ परसेंट, हमने कहा कि सौ परसेंट के अगर आप नहीं दे रहे हैं तो आप बेकार हैं। पहली बात जान लीजिएगा, आपको सौ परसेंट देना ही देना है। उस सौ परसेंट में फिफ्टी परसेंट हिंदी और फिफ्टी परसेंट gs को देना है। फिफ्टी परसेंट हिंदी में हमारा साठ क्वेश्चन रहेगा और हमें किसी भी एंगल से साठ में सिक्सटी अपान सिक्सटी करने हैं। अगर हम सिक्सटी अपान सिक्सटी करते हैं तो हमारा फिफ्टी फाइव प्लस चला जाएगा, आराम चला जाएगा। वो सिक्सटी अपॉन सिक्सटी भी जा सकता है। अगर थोड़ा सा भी आपका दाएं बाएं वहां एग्जामिनेशन प्रेशर है तो 55 से कभी चौवन नहीं हो सकता, वो 55 का 55 ही रहेगा। बात समझ में आ गई। यहाँ आप आ गए 55 क्वेश्चंस पे। अब हम सामान्य अध्ययन की बात करें तो यहाँ जो हमारा टारगेट है, जी हाँ, यहाँ जो हमारा टारगेट है वह है 120 प्रश्न हल करने का। जी हाँ, यह कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैंने कहा 140 इसके आंकड़े हैं, यह कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है कि आपका सॉल्व ना हो। और 120 प्रश्न एग्जैक्ट आप जब करके आएंगे तो आप 115 या 112 के बीच में आपका gs सही होगा। तो आप सोचिए कि आप 160 के भी आंकड़े को पार कर जाएंगे, परंतु कैसे, यह कहना आसान है। आपको क्या करना है, एक रूटीन में आना है। उस रूटीन के लिए आपके अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन हो, अनुशासन हो, डिसिप्लिन याद रखिएगा, बिना डिसिप्लिन का कुछ नहीं हो सकता है। और अगर आप सो के पढ़ते हैं तो उस प्रमाद को, उस आलस्य को त्याग दीजिए। आठ महीने का कसरत है, आठ महीने में जीवन बदल जाएगा। जी हां, आठ महीने में आपका फ्यूचर बदल जाएगा। उसके बाद से सोइए, खाइए, जो इच्छा वो करिए। तो अब मेरा क्लास करते समय, जी हां, अगर आप मेरा क्लास कर रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, नंबर वन कि आपको अपने साथ एक कॉपी और कलम लेकर ही बैठना होगा। आप इस क्लास को ऑनलाइन नहीं फील करेंगे, आप इस क्लास को ऑफलाइन के मोड में लेंगे। ऑफलाइन के मोड में जो आप क्लास को लेते हैं, इसका मतलब आपके पास कॉपी और कलम होती है। जो मैं कुछ बोलूं और नया रहेगा, याद करिएगा हमने पुस्तकों की चर्चा पहले कर दी है, उस पुस्तकों को जाइएगा और मैं उन उन्हीं पुस्तकों में से ऐसे ऐसे पॉइंट्स को क्रिएट करूंगा जिसको मुझे अंदाजा है कि आप छोड़ देंगे। यस, और उन्हीं को मैं बताने की कोशिश करूंगा। एक कॉन्सेप्चुअल कोशिश की जाएगी ताकि आपका ऑटोमेटिक हिस्ट्री, आपका ऑटोमेटिक निबंध भी तैयार हो जाए। निबंध कोई रॉकेट साइंस नहीं होता। बहुत लोग कहते हैं निबंध की किताब, जब आपने gs पढ़ लिया अच्छे ढंग से कॉन्सेप्चुअल, gs तो सब पढ़ते हैं, पानीपत का युद्ध कब हुआ उन्नीस सौ अरे ग्यारह सौ इक्यानवे, द्वितीय कब हुआ बानवे, इट इज नॉट. पानीपत का युद्ध क्यों पानीपत में हुआ यह जानने की आवश्यकता। जब आप क्यों जानेंगे, जब आप वाई जानेंगे, तब ये आप जो है निबंध आपका ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा। तो इसका इश्यू मत रखिएगा, उसको मैं और अपडेट करवा दूंगा। और यदि आप अपना नोट्स बनाने में सक्षम नहीं है तो आपको तैयारी करने का कोई अधिकार नहीं है। जी हां, वह स्टूडेंट जो नोट्स नहीं बना सकता वह तैयारी काहे का करेगा। आप लोग पीडीएफ ओडीएफ में मत भागिएगा, मैं पीडीएफ ओडीएफ से बड़ा दूर रहता हूं, मैं पीडीएफ न दो न दूंगा। और आपसे यह भी प्रार्थना करूंगा कि आप लोग भी कहीं फोकट में भी मिले तो भी मत लीजिएगा, अपना पीडीएफ स्वयं बनाइए और आपका पीडीएफ आपका नोट्स है, आपका नोट्स ही आपको बेड़ा पार करेगा।
अगर मैं तीस, मैं क्या करूंगा, मैं आप, मैं यहां पर जो चीज आप जो है पांच, पांच दिन में सीखेंगे उस चीज को मैं एक घंटे में बता दूंगा। तो आपके कितने घंटे बचे? बहुत सारे घंटे बच गए। उस घंटे में आपको सिर्फ revise, more than more revise करना है। अगर आप रिवाइज करते हैं और इसके आगे की जो क्लासेस चल, अब आगे एक मैं बताऊंगा कि आपको कैसे पढ़ना है, how to read, क्या होना चाहिए, कैसे डिस्ट्रैक्शन होता है हमारे मस्तिष्क में। इसके आगे मैं एक क्वेश्चन आपको एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आप उन पुस्तक, मुझे उम्मीद रहेगा कि आप उन पुस्तकों को खरीद लेंगे और जब भी मैं पढ़ाऊंगा तो कॉपी कलम लेकर बैठेंगे, उस फैक्ट्स को नोट करते रहेंगे। क्योंकि मैं बहुत प्रोफेशनल व्यक्ति नहीं हूं, मैं, मैं व्यवहारिक व्यक्ति हूं, और ये नहीं कि मैं आपको यहां लिख दूंगा फिर एक एक लाइन बताता रहूंगा। मैं सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट दूंगा, मैं कॉन्सेप्ट ही दूंगा, विथ फैक्ट दूंगा। जी हाँ, और इस महाअभियान से जुड़िए, अपने अन्य मित्रों को भी जोड़िए, ताकि सबका भला हो। कर भला तो हो भला। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। नमस्कार।